कविता बोल के सभी दर्शकों को और सभी प्रशन्सकों को हमारा सलाम दोस्तों कई बार आपके जिंदगी में ऐसे लोग मिलते हैं जिनको आप नए विचार वाले लोगों की नाम से जानते हैं या डबल कोड्स, प्रोग्रसिव लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि ये सारे लोग असल जिंदगी में जो काम करते हैं या जिस तरीके से परिस्थितियों कोरेस्पॉंड करते हैं उसमें कहीं न कहीं यह परिलक्षित होता है कि नए विचार वाला व्यक्ति होना या प्रोग्रसिव व्यक्ति होना सिर्फ एक परिकल्पना है, एक इम्राजिनेशन है और वास्तव में ऐसा नहीं है ऐसी ही कई सारी अब्जर्वेशन के मद्दे नजर मैंने एक कविता लिखी थी कुछ दिनों पहले जिसका सीर्षत था नए विचार आईए आज कविता बोल पर हम यह कविता सुनते हैं नए विचार नए कपड़ों की तरह होते हैं, आप अपने घर के अंदर उनका उपयोग नहीं कर सेखें अगर आप ऐसा करते हैं, तो लोग आपको पागल बेवकूख समझते हैं आपके बड़े आपको कहते हैं कि नए कपड़े घर के बाहर पहनते हैं, घर के अंदर नहीं ऐसे ही नए विचार लेकर आपसे मिलने वाले लोग अपनी खाल के अंदर अब भी बहुत पुराने हैं वो नए विचारों का लबादा धर के अंदर घुशते ही सभ्यता की खूटी पड़ता है और मैं, मैं ये सब नहीं करता, इसलिए हर रोज नाट खाता है सबसे नए विचार आग्रह की विशेवस्ति है बाजारों में बिक रहे हैं, नए कपरों गिते हैं सबस्टेता है सबस्टेता है